अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Ali from mastech और ये है भाई Infinix Note 8 का बैक केस। क्योंकि मैं इसको खोल चुका हूँ और खोलने की वजह यह कि बहुत ज़्यादा दोस्त पूछ रहे थे क्या भाई इन्फिनिक्स अपने फोन में ali bhai ओरिजिनल चार कैमरास लगाता है या बस बैक केस पर चार कैमरास दिखा रहा होता है और बस अंदर की साइड पर एक ही कैमरा होता है। एक तो ये वजह इसको टीयर डाउन करने की, दूसरी वजह यह कि मैं चेक करना चाह रहा हूँ कि भाई इन्फिनिक्स कितनी इंप्रूवमेंट कर रहा है, यहाँ पर अंदर की साइड पर कितनी neat and clean build quality और जो हमारा पीसीबी बोर्ड है, जो बोर्ड है हमें वो कितना नीट एंड क्लीन मिल रहा है, पार्ट्स को कैसे इंप्लीमेंट किया गया है और बैटरी साइज कितना बड़ा देखने को मिलता है। और उम्मीद करता हूँ इस तरह की जो वीडियोज है वो आपको हेल्प आउट कर रही होंगी, आपको गाइडलाइन मिल रही होगी, क्योंकि सोशल मीडिया पर एक क्लिप घूम रहा है भाई जिस पर एक इन्फिनिक्स का फोन दिखाया जा रहा है जिस पर जस्ट बैक साइड पर तीन कैमरा नजर आ रहे हैं, लेकिन जब उसको खोलते हैं तो अंदर की साइड पर एक कैमरा होता है। मुझे नहीं पता वो कौन सा फोन है कौन सा नहीं, लेकिन आज मैं Infinix Note 8 को चेक करता हूं कि भाई यहाँ पर चार कैमराज हैं कि नहीं बैक साइड पर, और फ्रंट साइड के डुअल कैमरा का क्या डार्क रियलिटी है, आज की इस वीडियो में वही कवर करेंगे। तो ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, ये है Infinix Note 8, रियर पर पॉलीकार्बोनेट का स्टफ है और ड्यूरेबिलिटी टेस्ट भी हमने अपने चैनल पे किया जिस पर आपको ये एक स्क्रैच मिल रहा है। भाई हमने आठ फुट मैक्सिमम हाइट रखी थी, फोन काफी ड्यूरेबल निकल कर आ रहा था ड्रॉप टेस्ट में। लेकिन आज हम देखते हैं कि भाई टीयर डाउन में अंदर क्या क्या लगाया गया है, एक्चुअली अंदर क्या मिलता है, because social media पे एक क्लिप घूम रहा है जिस पर बताया जा रहा है कि भाई इन्फिनिक्स जो है ना वो कैमरा सेंसर नहीं लगाता, बस ऐसे शोकेस के लिए ऊपर साइड पे डिजाइन मिलता है, अंदर कैमरा सेंसर नहीं होते। तो इसी वजह से इसको मैं टीयर डाउन करना चाह रहा हूँ। और जिस फोन का मैं टीयर डाउन कर रहा हूँ भाई वो एक ओरिजिनल फ़ोन है जिसको मैं ऑन करके दिखाता हूँ और यहाँ स्क्रीन भी काम कर रही होगी ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो सके कि मैं एक ओरिजिनल फ़ोन का जो है वो टीयर डाउन कर रहा हूँ, कोई डमी वमी नहीं है। हो सकता है सोशल मीडिया क्लिप में शायद डमी कोई यूज़ की गई हो, लेकिन भाई वो जिसने भी यूज़ की उसको पता है, मुझे उसके बारे में नहीं पता। वेल दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फ़ोन जो है बिल्कुल ओरिजिनल है और स्क्रीन वर्किंग पोजीशन पर है। सामने की साइड पर एक 6.95 इंचेस का डिस्प्ले है जो कि 720p pixel के साथ आ रहा है। ऑल्दो इंडोर लाइट में काफ़ी ब्राइटर डिस्प्ले है, पंच होल कटआउट है, रियर पर चौंसठ मेगापिक्सल वाला कैमरा फ्रेम है और पॉलीकार्बोनेट का स्टफ है। और इसको ओपन करने के लिए जब से फिक्स बैटरीज आ रही हैं आपको एक हीट गन रिक्वायर्ड होती है। तो सबसे पहले टीयर डाउन का जो आ, सबसे पहला पहलू है वो ये है कि हम इसको हीट गन से थोड़ा सा हीट करेंगे और उसके बाद इसको ओपन करेंगे बैक को। तो यहाँ साइडों पे देते हैं हीट इसकी। अब हीट देने के बाद सबसे पहले आपको कुछ इजेक्टर इस टाइप के या एक्सरे भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई भी हार्ड प्लास्टिक यूज़ कर सकते हैं, वो यूज़ करना होगा उसको। फिर आप ऐसे इंसर्ट करके और इसको पूरा का पूरा टेपिंग के लिए इसको खोलेंगे। मैं इसको खोल लेता हूँ। तो यहाँ फाइनली Infinix Note 8 की बैक को मैं उतार रहा हूँ। थोड़ी सी हार्ड टेपिंग होती है, लेकिन हम आज देखते हैं कि भाई कितनी neat and clean build quality अंदर से रखी जाती है और ऊपर वाला प्लास्टिक कितना मजबूत है, क्या उतारते हुए खोलते हुए टूट तो नहीं जाता, क्योंकि एक फ़ोन का मेरे साथ ऐसा हुआ है कि टूट गया है। तो यहाँ पर इसको खोल लेते हैं।
तो ये है बैक Infinix Note 8 की। सबसे पहले बैक की बात करते हैं तो भाई बिल्कुल एक नॉर्मल सा प्लास्टिक है, बहुत पतला और फ्लेक्सिबल प्लास्टिक है। ऑल्दो अगर मैं इसको इस तरह ज़्यादा बेंड करूंगा तो भाई ये टूट जाएगा, लेकिन फिर भी हमने ड्रॉप टेस्ट में देखा कि काफ़ी मजबूत है और अंदर की साइड पर कुछ ब्लैक कलर का ही आपको यहाँ पर पैनल देखने को मिलता है। ऊपर की साइड पर कोटेड मिल रहा है ग्लॉसी लुक के साथ। इसको हम रख लेते हैं साइड पर। उसके बाद बात करते हैं कुछ फ़ोन की। अब यहाँ जो इसका फ्रेम है वो भी एक प्लास्टिक बिल्ड है और यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर को लगाया गया है। और फ़ोन को मैं ऑफ कर लेता हूँ और फिर हम सिम ट्रे को निकाल लेते हैं ताकि इसको ओपन करने में मुझे आसानी हो। तो सिम ट्रे भी मैं निकाल लेता हूँ और सिम ट्रे पे यहाँ पर कोई भी रबराइज कोटिंग नहीं की गई, मतलब वाटर प्रूफिंग कोई नहीं मिलती, ये बस ख्याल रखिएगा। बाकी अंदर की साइड पर देखते हैं, मुझे ये लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ वाटर रेजिस्टेंस है बिकॉज यहाँ सारी पैकिंग रखी गई है जिसकी वजह से पानी अंदर नहीं जाता। बाकी ओवरऑल हम पैनल्स को ओपन करेंगे फिर हमें अंदाजा होगा कि अंदर की साइड पर क्या है क्या नहीं। ऊपर की साइड पर नट बोल्ट्स को लगाया गया है, यहाँ सील लगाई गई है जिससे पता लगता है कि फ़ोन खुला है कि नहीं खुला। इस साइड पर बैटरी है जो कि साइज में काफ़ी बड़ी है, एक बावन सौ एम एच की बैटरी है। लेकिन मुझे एक चीज़ नोटिस करने वाली है कि यहाँ जो बैटरी और फ्रेम है उसका काफ़ी ज़्यादा गैप है। इससे पहले जो मैंने फ़ोन टीयर डाउन किए थे उनमें बैटरी बिल्कुल फिक्स थी, मतलब छोटे साइज़ की भी थी लेकिन वो पचास हज़ार या चालीस हज़ार से ऊपर वाले फ़ोन थे, ये एक तीस हज़ार से नीचे वाला फ़ोन है। यहाँ पर आपको हल्का सा गैप देखने को मिलता है। ऑल्दो फिनिशिंग काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की की गई है, मैट फिनिशिंग में फ़ोन है। मैं क्या करता हूँ कि नट बोल्ट्स को खोल लेता हूँ, उसके बाद हम बैटरी को डिस्कनेक्ट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि बाकी इंटरनल्स हमें अंदर की साइड पर क्या मिलता है। तो यहाँ पर स्टार की लूंगा मैं। ओके जी दोस्तों, नट्स मैं ओपन कर चुका हूँ, लेकिन ऊपर की साइड पर ये जो हमें फ्लैक्स मिल रही है मुझे लगता है कि फिंगरप्रिंट सेंसर की कनेक्टिविटी है। ऑल्दो ये बैटरी के नीचे भी आ सकती थी, लेकिन यहाँ आपको ओपन की साइड पर मिलती है। अगर आप खुद ओपन कर रहे हैं तो भाई ध्यान रखना है कि फ्रेम उतारते हुए ये ना आपकी ब्रेक हो जाए फिंगरप्रिंट सेंसर वाली। और ऊपर की साइड पर ये पैकिंग भी रखी गई है, तो यहाँ टेप से इसको जोड़ा गया था, मैं इसको उतार चुका हूँ। अब हम क्या करते हैं कि इसके फ्रेम को थोड़ा सा अलग कर लेते हैं ध्यान से। नेल को भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह का कोई इजेक्टर भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपका नेल बड़ा नहीं है तो। और नॉर्मली जो हमारे रिपेयरिंग वाले भाई होते हैं उनके सबके नेल जो है ना वो एक बड़ा होता है, वो इसी काम के लिए होता है कि वो इसकी पैकिंग को ओपन कर सकें। तो यहाँ मैं इसका रिंग जो है उसको अलग कर लेता हूँ, नेल से ही करना पड़ेगा मुझे, थोड़ा जोर लगेगा। ऐसे कुछ आपको स्ट्रिप मिलेगी। फ़ौरन से पहले आपने इसको ज़ोर से नहीं खींचना। हम क्या करते हैं कि यहाँ से इस टेप को पहले उतारते हैं और यहाँ टेपिंग की गई है जो स्ट्रिप के ऊपर, और स्ट्रिप को मैं उतार लेता हूँ, रिंग को अलग कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कुछ रिंग की। अब रिंग के अंदर हमें एक ये स्ट्रिप मिल रही है और यहाँ आई थिंक सो ये कैमरा सेंसर है, और मुझे लगता है कि उस क्लिप में केसिंग में कैमरा सेंसर था और ये कैमरा सेंसर जो है ये हमें जो तीसरा कैमरा मैं दोबारा से लगा के दिखाता हूँ, जो हमें तीसरा कैमरा एक मॉड्यूल मिल रहा होता है, ये वो वाला कैमरा है, इसको हम यहाँ लगा देते हैं।
ओके, रिंग को ले आते हैं सामने। तो यहाँ पर हमें कुछ स्ट्रिप्स मिल रही हैं और ये फ्लैश लाइट वाली लाइट है जो कि बैक साइड पर दी जाती है, जहाँ पर क्वाड एलईडी फ्लैश लाइट मिलती है। बाकी काफ़ी नीट एंड क्लीन लुक है। खोलने से पहले मेरा अंदाज़ा ये नहीं था कि भाई इतनी नीट एंड क्लीन लुक होगी, ऑल्दो ये भी काफ़ी फ्लेक्सिबल और एक पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक वाला ही टोटल स्टफ है, तो भाई ये चीज़ का ख्याल रखिएगा। और ये फ्रेम जो है ये बैक केस में फिक्स होता है, इसको रख लेते हैं साइड पर। बात करते हैं कुछ फ़ोन की। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि भाई इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट करूँगा ताकि हमारा जो करंट है वो ख़राब ना हो और बैटरी को भी हम डी अटैच कर सकें। तो यहाँ दो स्ट्रिप्स लगाई गई हैं और उसके ऊपर टेपिंग की गई है, इस तरह से डबल टेपिंग की गई है भाई। ये मैंने बैटरी को जो है वो डिस्कनेक्ट कर लिया है, मैं बैटरी बाद में निकालूंगा। और यहाँ हमें एक स्ट्रिप मिल रही है, आई थिंक सो ये डिस्प्ले की, आ, स्ट्रिप है। यहाँ दो स्ट्रिप्स को लगाया गया है जिसके ऊपर आपको ब्लैक कलर का ये पेपर देखने को मिल रहा है। और हाँ भाई, जो असल रियलिटी दिखाने का मकसद ये है कि भाई यहाँ पर आपको तीन मेन सेंसर और एक वीडियो कैमरा वाला सेंसर देखने को मिल रहा है। ये है चौंसठ मेगापिक्सल का मेन सेंसर। हाँ भाई, आपको इन्फिनिक्स के जो फ़ोन है ना, अब उनमें आपको चार कैमरास पूरे मिलते हैं। टेयर डाउन वीडियो बनाने का भी मकसद यही है। और यहाँ पर आपको ये मदरबोर्ड पीसीबी जो बोर्ड है वो आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं कैमराज को डी अटैच करता हूँ साथ साथ बात करते हुए, और साथ साथ देखते हैं कि भाई हमें और कैसी यहाँ पर प्रोडक्ट्स देखने को मिलती हैं। तो ये पहला कैमरा जो कि फेक कैमरा नहीं कह सकते हम इसको, हाँ हम ये कह सकते हैं कि भाई इन्फिनिक्स ने खाना पूरी पूरी की हुई है। यहाँ पर ये स्ट्रिप लगाई गई है और यहाँ अंदर की साइड पर ज़्यादा ज़्यादातर कैमराज जो है वो अटैच किए गए हैं। और यहाँ बोर्ड की पैकिंग के लिए आपको टेपिंग भी देखने को मिलती है। इस टेप को भी हम खोल लेते हैं और यहाँ नीचे हमें कुछ सर्किट देखने को मिल रहा है जो कि इस तरह से लगाया गया है। मैं इसको भी ओपन कर लेता हूँ। इस तरह से टेपिंग मिल रही है। अब मैं बैटरी को डी अटैच करता हूँ। बैटरी को डी अटैच करने के लिए मुझे ये टेपिंग जो है वो उतारनी पड़ेगी क्योंकि इसके साथ इसको ग्रिप किया गया है। वेल, बैटरी डी अटैच करने से पहले मैं यहाँ से एक नट खोलना भूल गया था, तो यहाँ पर मैं इसका क्या करता हूँ कि ये नट भी मैंने खोल लिया और इसको हम बेस को डी अटैच कर लेते हैं। और बेस के अंदर आपको बजर स्पीकर देखने को मिल रहा है, यहाँ आपको माइक्रो यूएसबी की कनेक्टिविटी देखने को मिल रही है। जो बैटरी है उसके नीचे पैकिंग रखी गई है, मतलब इस तरह से मिलती है गम। और इसको मैं कोशिश करता हूँ कि बैटरी को निकाल के हम नीचे वाली भी बिल्ड क्वालिटी को देख सकें कि भाई अंदर वाली साइड पे क्या मिलता है। तो यहाँ पर हम ट्राई करते हैं इसको खोलने की बैटरी को, और इस तरह से टेपिंग है जिसपे काफ़ी जोर लग रहा है भाई, और इसको मज़ीद रोल करना पड़ेगा मुझे। खैर मैं जोर लगाता हूँ, <laughs> आप देखें ज़रा। फाइनली दोस्तों मैं कामयाब हो गया हूँ। बैटरी में काफ़ी ज़्यादा गम थी, नीचे वाली साइड पर पेस्ट किया गया था और मैंने सारी जो गम है वो निकाल ली है। और यहाँ इस तरह से हमें एक बावन सौ एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है। Infinix Note 8 में इसको साइड पर रख लेते हैं। बात करते हैं कुछ बेस की, तो ये बजर है जहां पर स्ट्रिप दी गई है बजर की, और आइए हम इसको भी डिस्कनेक्ट कर देते हैं। बाकी मैंने आपको पहले बताया कि टाइप सी कनेक्टिविटी, और यहाँ हमें कुछ एंटेना बैंड्स मिल रहे होते हैं इस साइड पर भी, और ये एरियल है जो कि कनेक्ट कर रहा होता है एंटेनास को। और यहाँ भी हमें ट्रांसमीटर के एंटेनास देखने को मिलते हैं जो कि हमें Infinix Note 8 के केसिंग में भी ऊपर की साइड पर भी और ये बॉटम में भी इनके टर्मिनल्स हमें देखने को मिलते हैं। मतलब ये कि बॉटम और अपर वाली साइड से एंटेनास जो हैं वो काम करते हैं। और ये है इसके वो कैमराज, और इनको भी मैं मदरबोर्ड को भी ओपन करता हूँ। और यहाँ फ्रंट साइड पर ये डुअल कैमरा को लगाया गया है, इसकी हम टेपिंग उतार लेते हैं और हर पार्ट पर बड़ी अच्छी तरीके से पैकिंग लगाई गई है। तो ये मैं कहूँगा कि भाई डे बाय डे जब से टेक्नोलॉजी सस्ती हो रही है तब से इम्प्रूवमेंट भी उस हिसाब से हो रही है और मशीनरी जो है वो काम कर रही है। तो यहाँ इसको भी ओपन करता हूँ मैं। तो यहाँ जो फ्रंट कैमरा है उसको भी नीचे की साइड से अटैच किया गया है। तो मैं मदरबोर्ड को डिस्कनेक्ट करता हूँ, मदरबोर्ड खोल लेता हूँ ताकि हम अंदर की साइड से भी देख सकें कि Infinix Note 8 पर क्या लगाया गया है। तो यहाँ इस की से इसको भी ओपन कर लेते हैं, मदरबोर्ड को भी, और मदरबोर्ड निकालते हैं और अंदर देखते हैं कि भाई मदरबोर्ड के अंदर क्या है। ये मदरबोर्ड निकल चुका है भाई। अब यहाँ बात की जाए कुछ डुअल कैमरास की, तो आपको इस तरह से डुअल कैमरास मिल रहे हैं, देख सकते हैं आप, जहाँ पर आपको कटआउट मिल रहा होता है फ्रंट साइड पर। और ये दो कैमराज हैं, ये मेन सेंसर है जो कि इन्फिनिक्स ने लगाया हुआ है Note 8 पर, और ये दूसरा डेप्थ सेंसर है हमें देखने को जो मिल रहा है। इसको भी हम डी अटैच कर लेते हैं। तो ये हो गए फ्रंट कैमराज दो, इसको भी मैं डी अटैच करता हूँ फ्रंट कैमरा को भी, ताकि हम एक एक पार्ट की बात कर सकें। ये दो फ्रंट कैमराज हैं। मदरबोर्ड के अंदर की साइड पर भी आपको इस तरह से गम मिल रही होती है जिसको पेस्ट करने के लिए लिया गया होता है। और ये हमारा मेन कैमरा है चौंसठ मेगापिक्सल का, जो सेंसर Infinix Note 8 में यूज़ किया गया है। हम जो बैक कैमराज उनको यहाँ पर रखते हैं और गिनते हैं कितने कैमराज हैं। और यहाँ हमें एक जो मैक्रो सेंसर है वो देखने को मिल रहा है, इसको भी हम डी अटैच कर लेते हैं। और यहाँ हमें मिल रहा है एक डेप्थ सेंसर जो कि टू मेगापिक्सल का है। तो ये एक छोटे सेंसर है, इसको भी मैं निकाल के यहाँ रख लेता हूँ। अब ये वो चार कैमराज हैं जो बैक साइड पर लगाए गए हैं, और ये वो दो कैमराज हैं जो हमें फ्रंट साइड पर देखने को मिलते हैं। मदरबोर्ड की क्वालिटी की बात की जाए तो भाई काफ़ी नीट एंड क्लीन लुक बनाई गई है, और आपको हर पार्ट जो कि अटैच होता है उसका डिफरेंट एल्गोरिदम एक देखने को मिल रहा है Infinix Note 8 के मदरबोर्ड में। और यहाँ पर जो बजर है वो केसिंग के साथ फिक्स किया जाता है। जो एलसीडी की फ्लेक्स है वो ये ऐसे आ रही है और ये मदरबोर्ड से अटैच हो जाती है। और ये जो फ्लेक्स है ये वॉल्यूम रॉकर कीज और ऑन ऑफ की को अटैच कर रही होती है आपके मदरबोर्ड के साथ। जैसे ही हम मदरबोर्ड को इसके ऊपर रखते हैं ना, जब हम मदरबोर्ड को इसके ऊपर रखते हैं तो यहाँ पर हमें अटैचमेंट देखने को मिल रही है हमारी वॉल्यूम रॉकर कीज़ की। ये स्ट्रिप है टोटल, और ये ऑन ऑफ की और फिंगरप्रिंट सेंसर हम पहले उतार चुके हैं। तो ऑन ऑफ की और फिंगरप्रिंट सेंसर की जो एल्गोरिथम की बात करें तो इस तरह से फिंगरप्रिंट सेंसर की स्ट्रिप को लगाया जाता है जो कि अटैच हो जाती है इस पैनल के साथ, मदरबोर्ड के साथ अटैच हो जाती है, और फिर उसको फिंगरप्रिंट सेंसर का भी वो काम करती है और ऑन ऑफ की का भी वो काम करती है। और ये जो लोगों के दिल में बहुत ज़्यादा बातें थी ना, करसी थी कि भाई ये इन्फिनिक्स जो है वो क्या चार कैमराज लगाता है कि नहीं लगाता, तो उनको क्लियर हो गया होगा कि भाई यहाँ पर जो चार कैमराज है ना वो मिल रहे हैं, और फ्रंट वाले साइड का भी जो डुअल पंच होल कटआउट है वो देखने को मिल रहा है। मेरी उम्मीद ये थी कि शायद बड़ी नॉर्मल सी पैकिंग होगी, लेकिन काफ़ी नीट एंड क्लीन लुक बनाई गई है। और सारे पार्ट्स को हम सामने ले आते हैं।
और यहाँ देखा जाए तो हमें एक एक पार्ट डिफरेंट होता हुआ देखने को मिल रहा है, जहाँ चार cameras, दो cameras और मदरबोर्ड काफ़ी नीट एंड क्लीन लुक है। तो मुझे ऐसा लगा कि भाई ये जो पानी से है वो शायद सर्वाइव कर जाए, लेकिन मैंने पानी में डालना इसको मुनासिब नहीं समझा क्योंकि कंपनी की तरफ से कोई भी यहाँ रेटिंग नहीं दी गई और आईपीएस पैनल से मैं रिस्क लेना नहीं चाह रहा था। बाकी मुझे ओवरऑल यहाँ पर काफ़ी नीट एंड क्लीन लुक मिली और छः cameras भी Infinix Note 8 में देखने को मिले। तो चलते हैं अपने एंड की तरफ। ओके जी दोस्तों, ये थी टीयर डाउन वीडियो। अब मैं इसको खोल तो चुका हूँ, अब असेंबल करने में कितना टाइम लगता है ये मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इतना प्रोफेशनल रिपेयरर नहीं हूँ। मैंने कोशिश की है कि वो सारे एस्पेक्ट्स जो कि आपके जहनों में सवाल होते हैं कि चार cameras हैं, क्या बोर्ड की क्वालिटी है, अंदर की साइड पर Infinix Note 8 या इन्फिनिक्स की जो प्रोडक्ट है वो कैसी देखने को मिल रही है। और उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो ने आपको टोटली क्लियर कर दिया होगा। अब ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है भाई, ये मैं अपने अपनी नॉलेज के लिए और अपने व्यूवर्स की नॉलेज के लिए इस तरह की वीडियोस अपलोड करता हूँ। और अगर आप मजीद इस फ्यूचर में इस तरह की वीडियोज़ लेना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा कि हमें इस तरह की वीडियोज़, टीयर डाउन वीडियोज़ अपने चैनल पर कवर करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। और इस फोन का मैंने ड्रॉप टेस्ट भी अपने चैनल पर किया है, जहां पर इसने आठ फुट की जो हाइट से गिर के ड्यूरेबिलिटी शो की है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आई कार्ड में मिल जाएगा। सो आज की वीडियो में इतनी ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाजत। मैं हूं अली अब्बास mastech से। पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।